प्रश्न एक, ब्रजभाषा है। ए, पूर्वी हिंदी, बी, पश्चिमी हिंदी, सी, बिहारी हिंदी, डी, पहाड़ी हिंदी। उत्तर बी, पश्चिमी हिंदी। प्रश्न दो, मगही किस भाषा की बोली है? ए, राजस्थानी, बी, पश्चिमी हिंदी, सी, पूर्वी हिंदी, डी, बिहारी। उत्तर डी, बिहारी। प्रश्न तीन, हिंदी खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? ए, मागधी, बी, अर्धमागधी, सी, शौरसेनी, डी, ब्राचड। उत्तर सी, शौरसेनी। प्रश्न चार, भाषा के आधार पर भारतीय राज्यों की पुनः संरचना की गई थी। ए, उन्नीस सौ बावन ई में, बी, उन्नीस सौ तिरपन ई में, सी, उन्नीस सौ चौवन ई में, डी, उन्नीस सौ छप्पन ई में। उत्तर डी, उन्नीस सौ छप्पन ई में। प्रश्न पाँच, भाषाई आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन हुआ? A, Punjab, B, Jammu Kashmir, C, राजस्थान, D, Andhra Pradesh. उत्तर डी, आंध्र प्रदेश। प्रश्न छह, बघेली बोली का संबंध किस उपभाषा से है? ए, राजस्थानी, बी, पूर्वी हिंदी, सी, बिहारी, डी, पश्चिमी हिंदी। उत्तर बी, पूर्वी हिंदी। प्रश्न सात, किस तिथि को हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय लिया गया? ए, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैतालीस ई, बी, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचासी, सी, चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचासी, डी, चौदह सितंबर उन्नीस सौ पचासी। उत्तर सी, चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचासी।
प्रश्न आठ। वर्ष 1955 ई में गठित प्रथम राजभाषा आयोग के अध्यक्ष थे। A. B G Kher, B. Suniti Kumar Chatterjee, C. G B Pant, D. P Subbarayan. Uttar A. B जी खेर। प्रश्न नौ। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल भाषाओं की संख्या है। ए चौदह, बी पंद्रह, सी अठारह, डी बाईस। उत्तर डी बाईस। प्रश्न दस। हिंदी की आदि जननी है। A Sanskrit, B Pali, C Prakrit, D Apabhramsha. Uttar A Sanskrit. प्रश्न ग्यारह। आठवां विश्व हिंदी सम्मेलन वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस 2007 ई का आयोजन स्थल था। A Nagpur, B Mauritius, C London, D New York. Uttar D New York. प्रश्न बारह। निम्नलिखित में से कौन भारोपीय परिवार की भाषा नहीं है? A Marathi, B Gujarati, C Malayalam, D Hindi. Uttar सी मलयालम। प्रश्न तेरह। हिंदी दिवस किस दिन मनाया जाता है? ए ग्यारह जून, बी चौदह सितंबर, सी अट्ठाईस सितंबर, डी दस अक्टूबर। उत्तर बी चौदह सितंबर। प्रश्न चौदह। विकास की दृष्टि से प्राकृत की पूर्वकालीन अवस्था का नाम है। A Pali, B Sanskrit, C Hindi, D Avahattha.
उत्तर ए पाली। प्रश्न पंद्रह। पश्चिमी हिंदी की दो बोलियों का सही युग्म है। ए कन्नौजी अवधी, बी ब्रज बघेली, सी छत्तीसगढ़ी बांगरू, डी खड़ी बोली बुंदेली। उत्तर डी खड़ी बोली बुंदेली। प्रश्न सोलह। अर्धमागधी अपभ्रंश से विकसित बोली है। A Bangaru, B Bagheli, C Brajbhasha, D Bhojpuri. Uttar B Bagheli. प्रश्न सत्रह। देवनागरी लिपि का सही विकास क्रम है। ए गुप्त लिपि, ब्राह्मी लिपि, देवनागरी लिपि, नागरी लिपि। बी नागरी लिपि, ब्राह्मी लिपि, गुप्त लिपि, देवनागरी लिपि। सी ब्राह्मी लिपि, गुप्त लिपि, नागरी लिपि, देवनागरी लिपि। डी गुप्त लिपि, नागरी लिपि, ब्राह्मी लिपि, देवनागरी लिपि। उत्तर सी ब्राह्मी लिपि, गुप्त लिपि, नागरी लिपि, देवनागरी लिपि। प्रश्न अठारह। हिंदी की विशिष्ट बोली ब्रजभाषा किस रूप में सबसे अधिक प्रसिद्ध है? ए राजभाषा, बी तकनीकी भाषा, सी राष्ट्रभाषा, डी काव्य भाषा। उत्तर काव्य भाषा। प्रश्न उन्नीस। भारतवर्ष में हिंदी को आप किस वर्ग में रखेंगे? ए राजभाषा, बी राष्ट्रभाषा, सी विभाषा, डी तकनीकी भाषा। उत्तर ए राजभाषा। प्रश्न बीस। ढूढ़ाली बोली है। ए पश्चिमी राजस्थान की, बी पूर्वी राजस्थान की, सी दक्षिणी राजस्थान की, डी उत्तरी राजस्थान की। उत्तर बी पूर्वी राजस्थान की।